Hello friends, welcome to the Impetus Academy. I hope आप सभी अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, घर पे सेफ होंगे। देखिए, आज के इस लेसन में हम लोग सोल्व करेंगे ssc stenographer के क्वेश्चंस को। ठीक है, हमारा टारगेट क्या है, प्रीवियस पाँच साल के इंग्लिश के क्वेश्चंस को पूरे डिटेल में सॉल्यूशन करके जाना, क्योंकि आपका जो है ssc का एग्जाम अभी जो सीएचएसएल का चल रहा था, ठीक है, ये आपका कोविड की वजह से पोस्टपोन कर दिया गया है। तो जैसे ही ये जो कोविड के बाद जो सारा एग्ज़ाम आपका कंडक्ट होगा दोबारा, तो आपका सीएचएसएल का एग्ज़ाम होना है, सीजीएल का एग्ज़ाम होना है, स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम होना है, सीपीओ और एमटीएस का भी फॉर्म फिलअप हुआ है तो एमटीएस का भी एग्ज़ाम होगा। ठीक, तो इन सारे एग्ज़ाम्स को ध्यान में रखते हुए हम लोग प्रीवियस पाँच साल के क्वेश्चंस को हम लोगों ने टारगेट रखा था कि यहाँ पर जो है हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। तो हम लोगों ने MB Publication Book से सॉल्यूशन किया 2016, 2018, 2019 और अभी हम लोग कर रहे हैं 2020। ठीक है, 2020 में आपको ssc सीएचएसएल और सीजीएल का कराया जा चुका है, अभी हम लोग करेंगे स्टेनोग्राफर का। ठीक है, इसके अलावा आपको एमबी पब्लिकेशन से आपको 2016 कंप्लीट कराया गया है प्री एंड मेंस, 2018 में आपको प्री एंड मेंस कराया गया है, 2019 में सिर्फ आपको प्री का क्वेश्चन जो है सॉल्यूशन कराया गया है। ठीक, तो 2020 में जितने भी एग्जाम हुए हैं सबसे पहले हम इनका सॉल्यूशन करेंगे। स्टेनोग्राफर के बाद आपको ssc सीजीएल सीएचएसएल हो गया, स्टेनोग्राफर अभी हम लोग कर रहे हैं, इसके बाद हम लोग सीपीओ का कर लेंगे, उसके बाद हम लोग 2019 में जितने भी और लेसन बचे होंगे वो हम लोग करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आप लोग को जो भी लेसन प्रोवाइड किया जा रहा है वो हर एक लेसन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ssc जितने भी अपने एग्जाम्स कंडक्ट कराता है, सीजीएल, सीएचएसएल, स्टेनोग्राफर, सीपीओ, एमटीएस, तो ये सारे जो क्वेश्चंस हैं आपस में जो है वो पूछे जाते हैं। कभी ये क्वेश्चन एमटीएस में पूछा गया, कभी वो क्वेश्चन सीजीएल में पूछा गया, तो सारे क्वेश्चन जो हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। इसलिए जो है आप हर एक लेसन को कंप्लीट देखिए। अगर कहीं पर कोई दिक्कत हो, कुछ चीज़ें समझ में ना आए तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जरूर कमेंट कर दीजिएगा। या आपको रिगार्डिंग इससे रिगार्डिंग यानी कि इंग्लिश के प्रिपरेशन के रिगार्डिंग कोई भी इशू है तो जरूर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, या फिर टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़कर आप जो है मैसेज कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। चलिए अब आज के इस लेसन में हम लोग सोल्व करेंगे ssc stenographer 23 दिसंबर 2020 के First Shift के क्वेश्चंस को। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपको ऑलरेडी बहुत सारे लेसन जो हैं कराए गए हैं और स्टेनोग्राफर अभी हम लोग 2020 कर रहे हैं, तो 2020 का हम लोगों ने आपका 22 से 24 दिसंबर के बीच जो है एग्जाम हुआ है, तो 22 तारीख का जो है हम लोगों ने कर लिया है First Shift और सेकंड शिफ्ट। First Shift जो आपका 10 से 12 बजे होता है और दूसरा शिफ्ट आपका 3 से 5 होता है। ठीक, तो 22 दिसंबर का हम लोगों ने कर लिया है, 23 दिसंबर का अभी हम लोग कर रहे हैं और उसके बाद 24 दिसंबर का हम लोग करेंगे। ठीक, तो सारे जो है सेपरेट प्लेलिस्ट बने हुए हैं, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, यहाँ पे आपको क्वेश्चन जो बोला गया है वो है select the correct passive voice of the given sentence, यानी कि आपको एक्टिव वॉइस दिया गया है उसे आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। She is teaching the children botany through video conferencing. ठीक, तो सी आपका यहाँ पर बन गया सब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट आपका कौन सा हो जाएगा, ऑब्जेक्ट आपका हो जाएगा बॉटनी। क्या पढ़ाया जा रहा है उसके द्वारा, मतलब कि जो टीचर हैं उनके द्वारा क्या पढ़ाया जा रहा है, तो बॉटनी पढ़ाया जा रहा है। आपका जो ऑब्जेक्ट बन जाएगा वो बन जाएगा आपका सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट आपका बन जाता है ऑब्जेक्ट। तो देखिए अगर हमें ये पता है कि ये सब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट है, तो जब हम लोग पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो ऑब्जेक्ट आपका सब्जेक्ट और सब्जेक्ट आपका ऑब्जेक्ट बन जाएगा। ये हम लोग पढ़ चुके हैं, सीख चुके हैं जब हम लोग टेंस और वॉइस साथ साथ में कर रहे थे, ठीक है। तो अगर आपको टेंस या वॉइस में किसी प्रकार का दिक्कत है तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, प्लेलिस्ट है, ठीक, ssc 45 डेज प्लेस का, ठीक। तो इस प्लेलिस्ट में जो है आपको टेंस और वॉइस साथ साथ में सिखाए गए हैं, तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर इन लेसन्स को देख सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पर देखिए ये चीज़ तो हम लोग समझ गए कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट। अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि हमारा सेंटेंस किस जो है टेंस में है। तो सी is teaching यानी कि subject is am are plus verb का फोर्थ फॉर्म यानी कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। तो जब भी हम लोग जो है चेंज करेंगे इसे पैसिव वॉइस में तो is am are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म यूज करेंगे। ये हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस को पैसिव वॉइस में चेंज करने का रूल होता है, is am are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म। तो अगर आपको ये रूल याद है, आप ऑप्शंस को केयरफुली देखिए। आपका यहाँ पे ऑब्जेक्ट होना चाहिए, बोटनी एलिमिनेट हो गया ऑलरेडी, ठीक। बोटनी इज बीइंग ये हमारा बन सकता है, बाकी ऑप्शंस भी हम देखेंगे। बोटनी हैज बीन, यहाँ पर देखिए हैज बीन यूज हुआ है, एलिमिनेट। बोटनी इज, यहाँ पर बीइंग का यूज हुआ नहीं है। तो यहाँ पर जो हमारा एक राइट आंसर बन जाएगा वो बन जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक। तो आपने जो है क्या देखा, आपने अपना ऑब्जेक्ट देखा और हेल्पिंग वर्ब देखा। यहाँ पर botany plus is plus being का यूज हुआ है, वर्ब का थर्ड फॉर्म भी यूज हुआ है, तो हमारा राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन बी बन जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। यहाँ पे आपको बोला गया है select the most appropriate synonym of the given word. Appropriate मतलब होता है उपयुक्त, सटीक, ठीक। ये वर्ड जो है ऑलरेडी ssc में पूछा गया है सिनोनिम के रूप में भी और करेक्ट स्पेल्ड में भी, तो इस वर्ड को ध्यान रखिएगा। अप्रोप्रिएट मतलब होता है उपयुक्त, सटीक। आपको सिनोनिम चूज करना है, जो सबसे उपयुक्त सिनोनिम है यानी कि पर्यायवाची शब्द गिवन वर्ड का, आपको उसको चूज करना है। जो वर्ड आपका है वो है आपका ड्यूबियस। तो ड्यूबियस मतलब क्या होता है, डी यू बी आई ओ। देखिए जितने भी जो आपको वर्ड्स दिए गए हैं ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट है और इनका जो है स्पेल्ड पूछा जाता है, करेक्ट स्पेल्ड और रॉन्ग स्पेल्ड, ठीक है। तो इन वर्ड्स को जो है आप जरूर ध्यान रखिएगा, जितने भी वर्ड्स आपके सामने आते हैं उनको अच्छे से याद करिएगा, ठीक। तो यहाँ पर जो हमारा वर्ड है वो है आपका ड्यूबियस। तो ड्यूबियस मतलब हो गया संदिग्ध, ठीक है। अब इसका जो है आपको राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन देखते हैं। अनसर्टेन यानी कि अनिश्चित, संदिग्ध। नोटेबल, नोटेबल मतलब आपका क्या हो गया, नोटेबल मतलब हो गया आपका प्रसिद्ध। अनविलिंग यानी कि आपका जो तैयार न हो, और इम्प्रेसिव, इम्प्रेसिव मतलब होता है प्रभावशाली। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर बन जाएगा वो बन जाएगा आपका ऑप्शन ए, ड्यूबियस यानी कि संदिग्ध, अ, अ, जो निश्चितता जहाँ पर न हो, और अनसर्टेन मतलब भी होता है जहाँ पर अनिश्चितता न हो। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर सिनोनिम के रूप में ऑप्शन ए हो जाएगा। Question number three, क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको अप्रोप्रिएट सिनोनिम चूज करने के लिए बोला गया है फिर से टेंड का, ठीक है। टेंड मतलब क्या होता है, टी ई एन डी, जितने भी वर्ड्स आपको दिख रहे हैं सारे ध्यान रखिएगा। तो टेंड मतलब होता है झुकना या फिर साथ रहना। क्या होता है, झुकना या फिर साथ रहना। अब यहाँ पर जो गिवन ऑप्शंस हैं वो क्या क्या है देखते हैं। सेंड अवे यानी कि दूर भेजना, पिक अप, पिकअप मतलब क्या हो गया आपका, जैसे हम लोग ये वर्ड यूज भी करते हैं कि पिकअप वैन, जैसे कि उठा कर ले जाना, ठीक है। केयर फॉर यानी कि साथ रहना, चिंता करना। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। और ऑप्शन डी आपका है लीव आउट यानी कि छोड़कर चले जाना, option C right answer. Question number four, यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेगमेंट में अगर लगता है कि कुछ जो इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो गिवन ऑप्शन जो है उससे आप करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। Several interesting articles were share by the group of academics. यहाँ पर देखिए several interest, interesting articles were share, अगर हम इसे पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो वाज या वेयर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज हमें करना चाहिए। यहाँ पर देखिए हमारा ये पैसिव वॉइस में कैसा है, हम इसको हम लोगों ने समझा कि वाज या वेयर प्लस वर्ब का third form plus by plus object आपका यहाँ पर यूज हुआ। तो बाई प्लस ऑब्जेक्ट यानी कि आपका पैसिव वॉइस में चेंज है, तो पैसिव वॉइस में जब चेंज होगा तो आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज होगा। तो शेयर के जगह हम क्या यूज करेंगे, शेयर्ड का यूज करेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन सी जो है यहाँ पे शेयर्ड है, were shared by the group of academics, option C यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पे आपको ईडियम का अर्थ बताना है। कीप एट आर्म्स लेंथ यानी कि सबसे दूरी बनाकर रहना, ठीक है। To not allow someone to come near your home यानी कि अपने घर के नज़दीक किसी को नहीं आने देना। Maintaining distance from others while exercise यानी कि आप दूसरों से दूरी बनाकर रखते हैं लेकिन डिस्टेंस जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, अभ्यास कर रहे होते हैं। Prevent people from gathering in crowds यानी कि आप लोगों को इकट्ठा होने के लिए मना करते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ आपको यह ध्यान देना है, प्रिवेंट मतलब होता है रोकना, और इसके साथ प्रीपोजिशन लोग यूज़ करते हैं फ्रॉम का। तो प्रिवेंट के साथ हम लोगों ने क्या सीखा, प्रीपोजिशन यूज़ करना फ्रॉम का, ठीक। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। आपको ऑलरेडी जो है Fixed Preposition जो Ssc के हर एग्जाम में पूछा जाता है आपको ऑलरेडी बताया गया है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल, एक प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, important previous year synonym antonym fixed preposition, ठीक है। तो आपको उस प्लेलिस्ट में जितने भी फिक्स्ड जो इंपॉर्टेंट है आपको एक जगह करके दिए गए हैं, आप जाएं और उस प्लेलिस्ट को देख लें, ठीक। और ऑप्शन डी आपका है avoid making friends with someone यानी कि आप हर किसी से जो है दोस्ती नहीं रखते हैं, आप दोस्ती बनाना दूर रखते हैं, ठीक। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी यानी कि कीप एट आर्म्स लेंथ यानी कि सबसे दूरी बनाकर रहना। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेगमेंट में फिर से इंप्रूवमेंट करने की जरूरत है, तो गिवन ऑप्शन से करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। Being a hot and busy day I felt tired and decided to retire early. तो देखिए यहाँ पर आपको एक दिया गया है ऑब्जेक्ट, ठीक। तो जहाँ पे ऑब्जेक्ट हो उसको आप शुरू करें इट के साथ, ठीक। तो it being a hot and busy day. तो यहाँ पर जो है आपको इट के साथ यूज करना है। तो ऑप्शन देखिए, एलिमिनेट, एलिमिनेट, it being और इट वाज बीइंग, ठीक। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option C, it being a hot and busy day I feel tired and decide to retire early. Right answer आपका यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पे आपको करेक्ट पैसिव वॉइस में चेंज करना है। The plumber has not yet fixed, the plumber subject has यानी कि आपका जो है वर्ब का थर्ड फॉर्म, यानी कि आपका जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट परफेक्ट में है। स्ट्रक्चर ये होता है सब्जेक्ट प्लस हैज है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, चूंकि ये नेगेटिव है तो सब्जेक्ट प्लस हैज है प्लस not plus verb का थर्ड फॉर्म यहाँ पर यूज हो गया। तो जब आप इसे पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो हैज है plus been plus not, sorry यहाँ पर नेगेटिव है तो plus not plus been plus verb का थर्ड फॉर्म, ठीक। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए में आपका बीन का यूज हुआ नहीं है, ठीक। ऑप्शन बी में आपका यहाँ पर बीन का यूज हुआ है लेकिन यहाँ पर हैव का यूज हुआ है, चूंकि सब्जेक्ट जो है आपका सिंगुलर है तो हैव यूज होगा नहीं। यहाँ पर देखिए हैड का यूज हो गया एलिमिनेट, क्योंकि आपका सेंटेंस प्रेजेंट में है इसलिए भी एलिमिनेट हो जाएगा। और ऑप्शन डी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो तीनों ऑप्शंस आपके जो है यहाँ पे एलिमिनेट हो गए, तो राइट आंसर आपका ऑटोमेटिकली ऑप्शन डी हो जाएगा। यहाँ पर अगर आप स्ट्रक्चर को भी देखेंगे तो हैज या have plus not plus verb का यहाँ पर बीन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, राइट आंसर आपका ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर एट, यहाँ पे आपको अप्रोप्रिएट सिनोनिम बताना है। सिनोनिम यानी कि पर्यायवाची शब्द। सस्टेन का, सस्टेन मतलब क्या होता है? सस्टेन मतलब होता है बनाए रखना, जीवित रखना, ठीक है। ऑप्शंस देखते हैं। डिजाइन, डिजाइन मतलब क्या होता है? डिजाइन मतलब हो गया कि किसी प्रकार का जो है कोई ए, आपका बनावट, ठीक है, आकृति। सपोर्ट यानी कि समर्थन करना, बनाए रखना उस चीज़ को, तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। जनरेट यानी कि उत्पन्न करना, प्लान यानी कि योजना, राइट आंसर आपका ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ पे आपको ईडियम का अर्थ बताना है। Chip sorry chip off the bold block, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि आप अपने माता पिता की तरह जो है हूबहू दिखते हैं, आप अपने माता पिता की तरह जो है हूबहू बिहेव करते हैं, ठीक। तो ऑप्शन देखिए, someone who can design artistic pieces यानी कि कोई अच्छा कलाकृति बनाता है। One who resembles a parent strongly यानी कोई अपने माता पिता के एकदम समान दिखता है। रिजेंबल मतलब होता है सदृश होना, समान दिखना, ठीक। और रिजेंबल के साथ हम कोई भी प्रीपोजिशन नहीं यूज करते हैं, ठीक। तो ये चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, रिजेंबल के साथ कोई भी प्रीपोजिशन यूज नहीं करेंगे। ये आपको जो है एग्जामिनर में और एग्जाम में ऑलरेडी आ भी चुका है कि resemble to his father, resemble to his brother, resemble to his mother, ठीक। तो यहाँ पर जो है हमें ध्यान रखना है कि रिजेंबल के साथ हम कोई भी प्रीपोजिशन यूज नहीं करेंगे। Option B right answer. Question number ten, यहाँ पे आपको फिर से ईडियम का अर्थ बताना है। हेड इन द क्लाउड्स, इसका मतलब क्या होता है? क्रिटिसाइजिंग समवन, ठीक है। या फिर आप जो है इसका दो अर्थ होता है, ठीक है। हेड इन द क्लाउड्स, एक तो होता है कि आप किसी की जो है आलोचना करते हैं उसके गलत कामों के, के लिए, और दूसरा होता है कि आप जो है सच्चाई से, वास्तविकता से जो है अपना मुंह मोड़ लेते हैं। टू बी क्वाइट टॉल यानी कि आप काफ़ी लंबे हैं। टू एम्बिशियस यानी कि महत्वाकांक्षी हैं। प्राउड ऑफ वंस अचीवमेंट यानी कि आप अपने उपलब्धि के लिए जो है गौरवान्वित महसूस करते हैं। कट ऑफ फ्रॉम रियलिटी यानी कि आप वास्तविकता से दूर रहते हैं। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, यहाँ पे आपको करेक्ट एक्टिव वॉइस में चेंज करना है।
दे वेयर सून, यहाँ पर देखिए दे वेयर सून, तो यहाँ पर जो है आपका सेंटेंस पास्ट इंडिफिनिट में बनना चाहिए। ठीक, तो पास्ट इंडिफिनिट में अगर बनना चाहिए तो ऑप्शन देखिए जो गिवन है वो आपका सब्जेक्ट प्लस वर्ब का second form, was eliminate, had eliminate, has eliminate. तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। अब हम लोगों ने ये कैसे सीखा कि ये सेंटेंस जो है जब हम इसे एक्टिव वॉइस में चेंज करेंगे तो ये एक्टिव वॉइस में ही होना चाहिए। ठीक, ये हम लोगों ने कैसे सीखा, ये हम लोग जो है ऐसे इस प्रकार से हम लोग जब टेंस और वॉइस सीख रहे थे तो वहाँ पर जो है हम लोग दोनों तरीके से सीखे थे, active voice, passive voice, passive active. ठीक, तो यहाँ पर देखिए अगर हम इसे चेंज करेंगे दे वेयर सून, ये स्ट्रक्चर किसका होता है, subject plus was were plus verb का third form plus by plus object, ये होता है पास्ट इंडिफिनिट का, यानी कि I gave you a mango, तो अ मैंगो वाज गिवन। ठीक, तो इस प्रकार से जो है हम देखते हैं कि ये हमारा सेंटेंस जो है वो आपका पास्ट इंडिफिनिट है और ये चेंज किया गया आपको पैसिव वॉइस में, हम लोगों ने एक्टिव वॉइस में चेंज किया तो ये आपका स्ट्रक्चर बनेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो गिवन ऑप्शन से करें, नहीं तो नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। अगर आपको टेंस वॉइस में किसी प्रकार की दिक्कत है तो फिर से आप जाइएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर इस प्लेलिस्ट को फॉलो कर लीजिएगा, SSC forty five days playlist, उसमें आपको सारे इंपॉर्टेंट लेसन मिल जाएंगे, वॉइस और टेंस और भी लेसन उसमें ऐड हैं। It is heartening seeing that everyone is observing the regulations strictly. ठीक है, तो it is heartening, अब यहाँ पर देखिए हार्टनिंग सीन, अब हार्टनिंग के बाद जो है दूसरा वर्ब यहाँ पर आया है। ठीक, यहाँ पर देखिए सी जो है आपका यहाँ पर आया है दूसरा वर्ब, तो इसको कनेक्ट करने के लिए, क्योंकि हमारा जो यहाँ पर ये वर्ब जो देख रहे हैं ये आपका वर्ब के फोर्थ फॉर्म यानी कि कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में है, तो इसके बाद हम टू का यूज़ करेंगे और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म फिर यूज़ करेंगे। ठीक, तो ऑप्शन देखिए, अगर हम देखेंगे ऑप्शन तो to see, to see seeing eliminate हो गया। यहाँ पर देखिए एवरीवन is observing और एवरीवन will observe, चूंकि हम देख रहे हैं कि हमारा सेंटेंस जो है यहाँ पर देखिए everyone is observing the regulations strictly, यहाँ पर जो सेंटेंस है आपका प्रेजेंट में बन रहा है, यहाँ पर देखिए it is, तो यहाँ पर जो है हम इस पार्ट को प्रेजेंट में ही रखेंगे, तो ऑप्शन ए जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर, सॉरी बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि सी जो है आपका फ्यूचर में बना हुआ है। यहाँ देखिए विल का यूज, तो विल का यूज पास्ट फ्यूचर में होता है, इसलिए आपका ऑप्शन सी एलिमिनेट, यहाँ पर राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन बी। और एक चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि एवरीवन जो है हमेशा सिंगुलर वर्ब में फॉर्म लेता है, तो यहाँ देखिए आपका जो वर्ब है ये सिंगुलर फॉर्म में ही है, राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है, जिसे हम लोग नरेशन भी बोलते हैं। Dave said to his mother don't worry we will soon find a way out of the crisis. ठीक, तो यहाँ पर जो है उसने अपनी मम्मी को कहा, अपनी माँ को कहा कि आप जो है चिंता ना करें, हम लोग जो है इस क्राइसिस से जल्दी ही बाहर निकल जाएंगे। ठीक, तो ऑप्शन देखते हैं, अश्योर्ड यानी कि सुनिश्चित करना। ठीक, अश्योर्ड मतलब क्या होता है, सुनिश्चित करना।
टोल्ड यानी कि उसने कहा, said to eliminate, said to eliminate, ठीक, क्योंकि सेड टू को हम क्या चेंज कर देते हैं, टोल्ड में चेंज कर देते हैं, ठीक। अब यहाँ पर देखिए जो हमारे पास जो है जो रिमेनिंग ऑप्शंस हैं वो है आपका ऑप्शन ए और ऑप्शन बी। अगर हम ऑप्शन ए में देखेंगे तो यहाँ पर हम देखिए कुड का यूज हुआ है, ठीक, चूंकि यहाँ पर जो है we will यानी कि ये पास्ट को चेंज कर रहा है, तो पास्ट सॉरी फ्यूचर को ये दर्शा रहा है। We will, we will soon find a way out of this crisis. तो we will, जब हम इसे पास्ट इसका फॉर्म बनाएंगे तो विल का जो पास्ट फॉर्म बनता है वो बनता है आपका वुड, ठीक। तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो है आपका कुड, ये भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए वुड का यूज, ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यहाँ पे आपको एंटोनिम सॉरी सिनोनिम बताना है इनेमिकल का। देखिए अगर आपको नारेशन, जिसे हम लोग डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच भी बोलते हैं, अगर आपको इसमें दिक्कत है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया गया है, the impetus academy, ठीक है। तो आप वहां पर जाकर उसके सर्च आइकन में सर्च करेंगे नारेशन, तो इस नाम से आपको एक Pdf मिलेगा। इस Pdf में आपको सारे डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच या नारेशन के जो है इंपॉर्टेंट जो जितने भी क्वेश्चन है, जिस प्रकार से जो बनाए जाते हैं, सारे रूल्स वगैरह उसमें दिए हुए हैं, तो आप जाएँ उस Pdf को डाउनलोड करके जरूर पढ़ें। अब यहाँ पर सिनोनिम बताना है इनेमिकल का। इनेमिकल मतलब क्या होता है, इसका आपको यहाँ पर अर्थ बताना है और अपना राइट आंसर जो है चूज करना है। तो इनिमिकल मतलब होता है हानिकारक या फिर विरोधी, हानिकारक या फिर विरोधी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शंस को, तो ऑप्शंस क्या क्या है हमारे। ऑप्शन ए आपका है बॉइस्टस, बॉइस्टस मतलब होता है शोरगुल, एनर्जेटिक यानी कि ऊर्जावान, होस्टाइल यानी कि दुश्मनी, फ्राइटनिंग मतलब क्या होता है, फ्राइटनिंग मतलब हो गया आपका डरावना, ठीक। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा भयावह या फिर डरावना, तो राइट आंसर आपका यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक। आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे, सारे वर्ड्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यहाँ पे आपको एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। तो यहाँ पर देखिए all the clients are being inform, तो ये आपका सेंटेंस कौन सा बन जाएगा, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में। Are is am are plus being plus verb third form होगा, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में बनता है। तो ऑप्शन देखिए हैड इन्फॉर्म्ड एलिमिनेट, यहाँ पर देखिए यहाँ पे informs eliminate, has informed eliminate, is informing यानी कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो अगर आपको रूल्स याद है, अपने अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट किया और राइट आंसर पे आ गए पूरे कॉन्फिडेंस के साथ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक करना है। The founder of the institution fill in the blank a well known academician, ठीक। तो वेयर है, चूंकि हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वेयर तो आपका एलिमिनेट कर सकते हैं, आर भी आप एलिमिनेट कर सकते हैं क्योंकि सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी यहाँ पर सिंगुलर फॉर्म में होना चाहिए। हैव बीन, हैव भी, हैव का भी प्रयोग हम लोग प्लूरल फॉर्म में करते हैं तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा, तो राइट आंसर आपका ऑटोमेटिकली सी है। तो आप अपने रूल्स को ध्यान में रखकर जो है आप अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट करना सीखिए। हम जानते हैं कि हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हम वर्ब भी सिंगुलर फॉर्म में ही यूज़ करेंगे, ठीक। तो अगर आप ऑप्शंस देखेंगे तो वेयर प्लूरल में है एलिमिनेट हो गया, आर प्लूरल में एलिमिनेट हो गया, है प्लूरल में एलिमिनेट हो गया, तो एक ही ऑप्शन आपका रिमेनिंग रह जाएगा, वो है आपका ऑप्शन सी और वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर 17 में आपको जो है चार सेंटेंसेस दिए गए हैं, इसको आपको जो है अरेंज करना है सही ऑर्डर में। तो यहाँ पर जो है आपको क्या करना होता है कि सबसे पहले चारों सेंटेंसेस को पढ़ना होता है जो गिवन सेंटेंसेस है, उसके बाद आपको उसे कनेक्ट करना होता है। क्योंकि अगर आपको पता है कि सब्जेक्ट हमारा ये है तो आप जो है इसे इंटरलिंक यानी कि कनेक्ट कर पाइएगा। जैसे कि सिंपली अगर हम सबसे पहले समझते हैं, मान लीजिए कोई एक लड़का है राम, ठीक, एक सब्जेक्ट हमारा ये बन गया यानी कि एक सेंटेंस हमारा ये हो गया। अब दूसरा सेंटेंस में दिया रहेगा कि राम के दो भाई हैं, ठीक, हमारा दूसरा सेंटेंस ये बन गया कि दो, दो भाई हैं, एक भाई का नाम श्याम है और एक भाई का नाम राघव है, ठीक। अब यहाँ पर बोला गया कि जो चौथा सेंटेंस हमारा बनेगा कि राघव और श्याम जो हैं वो दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, ठीक। तो पहला आपका सब्जेक्ट कौन सा हो गया, राम। अब यहाँ पर देखिए इसके बारे में बताया गया कि राम के दो भाई हैं। अब आपका सब्जेक्ट चेंज हो गया, अब राम के जो दो भाई हैं उनमें से एक राघव है और एक श्याम है, और ये जो राघव और श्याम है ये दोनों दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं। तो ये सिंपली आपको कब जो आप इस पर ज़्यादा से ज़्यादा जब प्रैक्टिस कर पाएंगे तब आप जो है इस उसको अच्छे से बना पाएंगे। तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए सेंटेंस अरेंजमेंट के क्वेश्चंस को, ठीक। तो इसका Pdf जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको शेयर कर दिया जाता है लेसन अपलोड करने के बाद ही, तो आप जाकर जो है यहाँ पर लेसन को डाउनलोड करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। उसके बाद आप लेसन को देखिएगा कि आपका कितना सही हो रहा है कितना गलत हो रहा है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर बनेगा वो बनेगा आपका ऑप्शन सी। आप इसे आकर प्रैक्टिस करिएगा। क्वेश्चन नंबर 18 यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल एरर फाइंड आउट करना है। As there were only one cab available and there was surge pricing we decided to share it. As there were only one cab, one cab subject singular, तो वर्ब भी हमारा सिंगुलर होना चाहिए। तो वेयर के जगह हम क्या यूज करेंगे, वाज, यानी कि सिंगुलर फॉर्म में ही वर्ब को यूज करेंगे। तो एरर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका कौन सा, ऑप्शन बी। वेयर के जगह आपको क्या यूज करना है, वाज का यूज करना है, यानी कि इसका वर्ब का सिंगुलर फॉर्म, ठीक। आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे, यहाँ पे आपको एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। तो quite a racket was being, अभी हम लोगों ने देखा था इज बीइंग, ठीक। अब हम लोग देख रहे हैं वाज बीइंग, तो वाज का प्रयोग पास्ट में होगा और बीइंग है यानी कि कॉन्टिन्यूअस में है, तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस और ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस है, ठीक। तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस वाले ऑप्शंस को देखिए, विल बी एलिमिनेट क्योंकि फ्यूचर में यूज होता है, आर प्रेजेंट में यूज होता है, क्रिएट यहाँ पे एलिमिनेट, यहाँ पर देखिए past continuous was were plus verb का फोर्थ फॉर्म। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। तो रूल्स याद है, आप अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट करिए। क्वेश्चन 20 इसका आपको आंसर बताना है कमेंट सेक्शन बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर 21 यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक करना है। We turned into the lane, यानी कि आप हम लोगों ने जो है लेन की तरफ घूमा हम लोगों ने, क्योंकि because we there was a stationery shop, क्योंकि वहां पर जो है एक स्टेशनरी शॉप था। स्टेशनरी शॉप यानी कि जहां पर हम पेन, कॉपी, पुस्तक ये सब खरीदते हैं। Fill in the blank the end of it and us to buy the pencils we needed, ठीक। तो यहाँ पर देखिए समथिंग ऑफ द एंड, तो इसके पहले जो है हम क्या यूज करते हैं, एट। जैसे मान लीजिए कि कोई जगह है उसके एकदम एंड पर, तो कोई जगह के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, किसी जगह को दर्शाने के लिए एट का यूज करते हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका option C, at the end of it, ठीक, यानी कि गली के अंत में। क्वेश्चन नंबर 22 यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है, तो गिवन ऑप्शंस जो है उसमें से करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। But somehow somewhat Over ambitious he is a hard working employee. Over ambitious यानी कि महत्वाकांक्षी, यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा महत्वाकांक्षी होना, लेकिन फिर भी जो है वो बहुत ही एक हार्ड वर्किंग एम्प्लॉय है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा मेहनत करने वाला एम्प्लॉय है। ठीक, तो अनलेस इसका यूज़ होता है नेगेटिव में, if somehow eliminate, no substitution eliminate. यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा आपका ऑप्शन डी, सम समवॉट। इसका मतलब होता है किसी हद तक, यानी कि जो भी हो वो किसी भी हद तक जो है ओवर एम्बिशियस बने, लेकिन वो जो है एक हार्ड वर्किंग एम्प्लॉय है। राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन 23 यहाँ पे आपको ग्रामेटिकली फाइंड आउट करना है। The accused way of finally charge and justice was meted on to the victim. तो मेट के बाद जो आपका यूज हुआ है ऑन, यहाँ पर गलत यूज हुआ है। राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन ए है, आपको सिंपली यूज करना है made to the victim. Right answer आपका यहाँ पे ऑप्शन है। क्वेश्चन 24 यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। The chemist said we do not have a stock of the medicine now. The chemist said यानी कि पास्ट में, तो इस पास्ट को, इस पार्ट को भी यानी कि जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला जो पार्ट है वो भी हम पास्ट में चेंज कर देंगे। ठीक, तो ऑप्शन अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन बी में आप देखिए डू नॉट यानी कि प्रेजेंट में है, आर नॉट प्रेजेंट में है, एलिमिनेट। तो अब आपके पास जो रिमेनिंग ऑप्शंस हैं वो है आपका ऑप्शन ए और ऑप्शन डी। ठीक, अब यहाँ पर देखिए the chemist said that they they did not have a stock of that medicine then, और यहाँ पर जो है वी डिड नॉट हैव, तो यहाँ पर जो एलिमिनेट हो जाएगा ऑप्शन डी आपका राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जब हम लोग इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं तो वी यहाँ पर दे बन जाएगा। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन ए है। ठीक, तो अगर आपको नरेशन में दिक्कत है प्लीज टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके उस Pdf को डाउनलोड कर लीजिए और जरूर देख लीजिएगा। क्वेश्चन 25 यहाँ पर आपको अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है, तो गिवन ऑप्शन से करें, नहीं तो नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाए। Neither Rama nor Veena have replied, तो यहाँ पर देखिए नाइदर हमेशा अपने साथ जो है सिंगुलर सब्जेक्ट और सिंगुलर वर्ब को यूज करता है। ठीक, तो वर्ब चूंकि यहाँ पर प्लूरल फॉर्म में है तो ये तो नो, नो सब्स्टिट्यूशन वाला एलिमिनेट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो बाकी जो ऑप्शंस हैं वो क्या क्या हैं। ठीक, तो ऑप्शंस देखिए यहाँ पर ऑप्शन बी आपका हैज रिप्लाई, हैज रिप्लाइड और हैव रिप्लाई। अब यहाँ पर देखिए आपका जो राइट आंसर है क्या होगा, neither Rama nor Veena has replied to the email I sent yesterday, यानी कि जिस मेल को मैंने कल भेजा था उसका अभी तक कोई रिप्लाई नहीं आया है, ना ही रीमा के द्वारा ना ही बीना के द्वारा। तो ये पार्ट जो है आपका पास्ट में नहीं बन के प्रेजेंट में बनेगा, क्योंकि हमारा जो सेंस यहाँ पर कह रहा है कि मैंने जो कल मेल जो है भेजा था रामा और वीना को, उसका अभी तक जवाब उन दोनों में से किसी ने नहीं दिया है। ठीक, तो राइट आंसर जो है आपका यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, हैज रिप्लाई। ठीक, अगर हम इस पार्ट को चूंकि यहाँ पर जो है हैज देखें भी, और इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें कि अगर हम इस पार्ट को पास्ट में कंप्लीट करेंगे तो यहाँ पर एक और गलती ये भी है कि हमारा जो वर्ब है वो अपने वर्ब के थर्ड फॉर्म में नहीं है। ठीक, अगर हम इसे प्रेजेंट में भी बनाते हैं अगर सपोज, तो रमा जो है हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर बन जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर जो है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होना चाहिए था। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आप बहुत सारे तरीके से अपने ऑप्शंस को ऑब्जर्व करके ध्यान से देखेंगे और उसे एलिमिनेट करेंगे। ठीक, तो राइट आंसर जो है यहाँ पे आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर 26, यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल एरर को फाइंड आउट करना है। If you walk fastly you can manage to reach your destination in 40 minutes. यहाँ पर देखिए एक वर्ड यूज हुआ है फास्टली, ऐसा कोई भी फास्टली जो वर्ड है वो कहीं भी यूज नहीं होता है। हम फास्ट को ही जो है एडवर्ब या फिर एडजेक्टिव दोनों के फॉर्म में यूज करते हैं। या तो आप फास्ट को एडजेक्टिव के रूप में यूज करिए या फिर एडवर्ब के रूप में यूज करिए। फास्टली जो है कहीं भी हम लोग यूज नहीं करते हैं, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आपको फास्टली की जगह फास्ट का यूज करना है। क्वेश्चन 27, यहाँ पे आपको डायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है, इसका आपको आंसर बताना होगा कमेंट सेक्शन बॉक्स में। क्वेश्चन 28, यहाँ पे आपको गलती को ढूंढना है। From all perspectives the current situation is an unprecedented and unfortunate ones for the country. तो यहाँ पर देखिए फ्रॉम ऑल पर्सपेक्टिव्स यानी कि हर तरीके से the current situation is an unprecedented यानी कि जिसके बारे में किसी ने नहीं सोचा, कभी ऐसा नहीं हुआ, and unfortunate ones for the country. यहाँ पर देखिए जो करंट सिचुएशन है इसके बारे में वंस का प्रयोग किया गया है। ठीक, तो करंट सिचुएशन जो है यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है, तो इसके लिए जो हम इसका प्रोनाउन के फॉर्म में यूज करेंगे उसको सिंगुलर फॉर्म में ही यूज करेंगे। तो वंस के जगह हम सिंपली वन का यूज करेंगे, क्योंकि सब्जेक्ट सिंगुलर तो इसको जो प्रोनाउन में चेंज करेंगे उसका सिंगुलर वर्ब ही यूज करेंगे, यानी कि सिंगुलर फॉर्म में ही यूज करेंगे। तो वंस की जगह हम क्या यूज करेंगे, वन का यूज करेंगे, तो एरर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 29, यहाँ पे आपको इडियम का अर्थ बताना है। कूल योर हिल्स, इसका मतलब क्या होता है? कूल योर हिल्स मतलब यानी कि आप जो है बहुत ही आ, मतलब कि ना चाहते हुए भी किसी व्यक्ति या फिर किसी चीज़ का इंतजार करते हैं। ऑप्शन देखिए, do regular exercise to keep yourself fit, यानी कि आप लगातार जो है एक्सरसाइज करते हैं, अभ्यास करते हैं खुद को फिट रखने के लिए। टेक ऑफ योर फुटवेयर, यानी कि आप अपने फुटवेयर को उतारते हैं, यानी कि जूते या चप्पल, फॉर अ लॉन्ग डे, लंबे समय के लिए। अनविलिंगली वेट फॉर समथिंग और समवन, यानी कि आप जो हैं बहुत ही लंबे समय से या फिर ना चाहते हुए भी किसी चीज़ या किसी व्यक्ति का इंतजार कर रहे हैं। राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30, यहाँ पे आपको करेक्ट पैसिव वॉइस में चेंज करना है। The vendor is selling, is plus verb का वर्ब का फोर्थ फॉर्म, यानी कि जब हम इसे पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो आपको ये जो है पास्ट कंटिन्यूअस में क्या होगा, is am are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म। तो ऑप्शन देखिए, are selling eliminate, are sold eliminate, are being sold, यानी कि are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म। राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन सी, वेयर का यूज एलिमिनेट, क्योंकि ये पास्ट बन जाएगा, हमारा सब सेंटेंस जो है जो है आपका प्रेजेंट में है। क्वेश्चन नंबर 31, तो देखिए यहाँ पर जो है आपका the vendor is selling onions, तो ओनियंस आपका प्लूरल बन गया, इसलिए यहाँ पर जो वर्ब है अपने प्लूरल फॉर्म में यूज हुआ है। क्वेश्चन नंबर 31, यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक करना है। Scientist have involved fill in the blank the research of a therapeutic for this virus to prevent its spread. Scientist are involve, तो किसी चीज में सम्मिलित होने के लिए, इन्वॉल्व होने के लिए हम लोग जो है इन प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, इन्वॉल्व इन द रिसर्च. ठीक, क्वेश्चन नंबर 32, यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है, तो करें नहीं तो नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। Kenny ask you if you had any idea where his mobile was, तो यहाँ पर देखिए एनी आइडिया, कोई आइडिया है उसके पास कि मेरा मोबाइल कहाँ है। ठीक, तो इस सेंटेंस में जो है कोई भी इंप्रूवमेंट की जरूरत नहीं है, हम जाएंगे नो सब्स्टिट्यूशन यानी कि ऑप्शन बी के साथ। आते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पे, जंबल सेंटेंस, इसका प्रैक्टिस करिएगा।
जो है आपको टेलीग्राम चैनल पे इसका पीडीएफ शेयर कर दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 34 यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक है, द एक्सक्रूसिटिंग पेन यानी कि जो बर्दाश्त से बाहर है, in the fill in the blank leg made her wince as she try to stand. तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन हैं ब्रोकन, ब्रेक्स, ब्रोक या फिर ब्रेक। तो ब्रेक्स और ब्रेक आपका प्रेजेंट में है, ठीक। चूंकि हम देख रहे हैं कि पास्ट में है तो पास्ट में या तो ब्रोकन होगा या फिर ब्रोक होगा। तो यहाँ पर चूंकि जो है टूटा हुआ पैर, तो टूटे हुए पैर के लिए हम लोग यूज करते हैं हमेशा ब्रोकन यानी कि वर्ब के थर्ड फॉर्म को। तो ऑप्शन सी भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन ए है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पे, यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल एरर को फाइंड आउट करना है। No sooner had the lockdown been announced when people began to do panic shopping. तो नो सुनर के साथ हम क्या यूज करते हैं, देन का यूज करते हैं। तो एरर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। ये हम लोग बहुत और प्रैक्टिस कर चुके हैं, नो सुनर के साथ देन का प्रयोग करें। क्वेश्चन नंबर 36 यहाँ पे इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। Sagarika said I have passed my examination. तो सेड, अब यहाँ पर देखिए जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ये जो पार्ट है इसको भी हम पास्ट में चेंज करेंगे। तो अगर आप ऑप्शंस को देखेंगे तो ऑप्शन बी आपका हैव है और ऑप्शन डी आपका हैव है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए सी और यहाँ पे हैव, तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर कौन सा बन जाएगा, वो बन जाएगा आपका ऑप्शन ए। जैसे कि हम लोगों ने वहां पर देखा था वी की जगह हम लोग क्या यूज किए थे, दे। तो यहाँ पर जो है जिस जो अपने बारे में बताता है उसको वहां पर लिखा जाता है। तो Sagarika said that she had passed her examination. तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर 37 है, अब आपको ग्रामेटिकल को फाइंड आउट करना है। As the experience of many countries has shown, prevention is better than to cure. तो देखिए यहाँ पर जो एक करेक्ट जो आपका होता है मुहावरा, prevention is better than cure, तो यहाँ पर जो ये टू का यूज हुआ है ये गलत यूज हुआ है, यानी कि सुपरफ्लुअस यूज हुआ है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन सी है। जो सिंपली आपका कहावत बनता है वो बनता है prevention is better than cure. तो यहाँ पर जो ये टू का यूज हुआ है ये सुपरफ्लुअस है, यानी कि अत्यावश्यक है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन 38 ये जंबल सेंटेंस है। क्वेश्चन नंबर 39 यहाँ पे आपको डायरेक्ट यहाँ पे आपको डायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। क्वेश्चन 40 यहाँ पे आपको एंटोनिम बताना है। ये सारे जो क्वेश्चन हम लीव कर रहे हैं, जो आपके लिए छोड़ रहे हैं, उसका आप जरूर से जरूर प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि हम जो है आपको इसको बेसिक बता चुके हैं, बता चुके होते हैं स्टार्टिंग में ही, और उसके बाद जो है हम कुछ क्वेश्चन छोड़ देते हैं ताकि आप जो है उसका खुद से प्रैक्टिस कर सकें कि की चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं या नहीं। क्वेश्चन नंबर 40 यहाँ पे आपको एंटोनिम बताना है, यानी कि विपरीत। सीज का, सीज मतलब होता है जब्त कर लेना, ठीक है। तो जब्त कर लेना का जो है विपरीत यहाँ पे आपको बताना है क्या होगा। तो यहाँ पर ऑप्शंस हैं वेस्ट यानी कि खर्च कर देना, यानी कि बर्बाद कर देना, ठीक है। स्नैच यानी कि छीन लेना, कैप्चर यानी कि जब्त कर लेना, रिलीज यानी कि छोड़ देना। तो राइट आंसर यहाँ पे आपको ऑप्शन डी। एक जो है आपने किसी चीज़ को पकड़ लिया और एक ने एक चीज़ को आपने छोड़ दिया, तो ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हो गए। राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। Wait at this billing counter unless I have bring some items I still need to get, ठीक। तो यहाँ पर जो अगर आप सेंटेंस को अच्छे से पढ़ेंगे तो wait at at this willing counter, यानी कि समय के बारे में बात हो रहा है, आपको कहीं पर रुकने के लिए कहा जा रहा है कि जब तक मैं नहीं आऊँ तुम यहीं पर रुको, ठीक। तो जब यहाँ पर एक समय का बोध हो तो हम लोग अनटिल का यूज करते हैं। अनटिल यानी कि जब तक मैं नहीं आ जाता, ये आपको समय क्या बोध करा रहा है, ठीक। तो यहाँ पर जो अगर आप देखेंगे ऑप्शंस को तो अनटिल, यहाँ पे unless eliminate, no substitution eliminate, until unless, यहाँ पे अनलेस का यूज करना ही नहीं है क्योंकि अनलेस एक नेगेटिव सेंस में है और अनटिल जो है अपने आप में ही नेगेटिव है, तो यहाँ पर हम दो नेगेटिव वर्ड को यूज करेंगे, ठीक। अनटिल मतलब होता है कि जब तक मैं नहीं आ जाता, ठीक। अनटिल अपने आप में ही नेगेटिव है तो अनलेस हम दो इसके लिए नेगेटिव एक और यूज क्यों करें, तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। Wait this, wait at this willing counter until I bring some items I still need to get. Question forty, 42 यहाँ पे आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। Pallavi said I am going to bake a sponge cake tomorrow, तो टुमारो को हो जाएगा द नेक्स्ट डे, ठीक। सेड टू और यहाँ पे आपका पास्ट है तो पास्ट में आप इसे चेंज कर दीजिए। तो देखिए आप ऑप्शंस तीनों को एलिमिनेट कर सकते हैं। I will है यहाँ पे, चूंकि एम है तो ये पास्ट में चेंज होगा, will future में चेंज होता है, एलिमिनेट। सी इज प्रेजेंट में ही है। सी वुड यहाँ पर टुमारो का जियो को तीनों छोड़ दिया गया, तो ये तीनों ऑप्शन एलिमिनेट, तो राइट आंसर आपका यहाँ पर ऑटोमेटिकली डी हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट डे भी है और ये पास्ट में भी चेंज है, राइट आंसर आपका ऑप्शन डी। तो आप आराम से जो है ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हैं अगर आपको रूल्स याद हैं, ठीक। तो रूल्स याद हैं, अगर नहीं भी याद है तो आप जाइए प्लेलिस्ट सेक्शन में या फिर आप डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दिया गया है जिसका नाम है SSC 45 days place, उसमें आपको टेंस और वॉइस अच्छे से सिखाए गए हैं। और अगर आपको नारेशन में भी किसी प्रकार का दिक्कत है तो टेलीग्राम चैनल को हमारा ज्वाइन करिए जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, और वहाँ से आकर आप Pdf को डाउनलोड करिए। क्वेश्चन नंबर 43 यहाँ पे आपको एंटोनिम बताना है, यानी कि विपरीत शब्द ऑब्सोलेंस का। ऑब्सोलेंस मतलब क्या होता है? अप्रचलित या फिर पुराना हो जाना, ठीक। ऑप्शन देखते हैं, मॉडर्निटी यानी कि आधुनिकता, तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन है, एक पुराना हो गया और एक आधुनिक है। एनवायंस मतलब क्या होता है? एनवायंस मतलब होता है चिढ़ना, ठीक। ऑब्जेक्टिविटी मतलब होता है वस्तुनिष्ठता, और इम्पार्शियलिटी यानी कि निष्पक्षता। राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक। आते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पे, यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेगमेंट में इंप्रूवमेंट की जरूरत है तो गिवन ऑप्शन से करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएं। I wish the people in the queue would have a have a little fastly. अभी हम लोगों ने सीखा कि फास्टली का यूज हम लोग नहीं करते हैं कहीं पर भी, ठीक। ये अपने आप में ही गलत है क्योंकि ये जो है आप हमेशा एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों फॉर्म में यूज करते हैं, तो फास्टली हम कभी भी यूज नहीं करते हैं, तो नो सब्स्टिट्यूशन आपका एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक। अब बाकी ऑप्शंस को अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन बी में आपका है वेयर मूविंग लिटिल फास्ट, ठीक, would have a little fast, would move little fast, little bit fast, ठीक। यहाँ पे टी को रख गया, तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर देखिए I wish, मैं ऐसा इच्छा करता हूँ। तो ये जो आपका है कंडीशनल सेंटेंस बन गया है। तो ये जो आपका स्ट्रक्चर है आपका ऑप्शन सी, यानी कि एक पार्ट आपका सिंपल और दूसरा आपका वुड के साथ बनता है। ये हम लोग कंडीशनल सेंटेंस में सीख चुके हैं। तो अगर आपको कंडीशनल सेंटेंस में किसी प्रकार की दिक्कत है तो डिस्क्रिप्शन में कंडीशनल सेंटेंस का लिंक दे दिया जाएगा, आप उसे देख लीजिएगा। लगभग 30 या 32 मिनट का आप देख लीजिएगा, तो सारे कंडीशनल सेंटेंस आपसे जो है उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा फिर, ठीक। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर ऑप्शन सी। क्वेश्चन 45 यहाँ पर आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। दिस ब्राउचर गिव्स सब्जेक्ट और वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, यानी कि ये प्रेजेंट में है, ठीक। तो ऑप्शन देखिए, तो प्रेजेंट में है तो is M R plus verb का थर्ड फॉर्म यूज करेंगे, will be eliminate, have eliminate, were eliminate और ऑप्शन डी आपका है आर। तो यहाँ पे सब्जेक्ट प्लूरल है इसलिए आर का यूज हो गया प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। तो हम लोगों ने क्या क्या पूरा सेंटेंस को भी नहीं पढ़े हम लोग, सिर्फ हम लोग हेल्पिंग वर्ब को देखें और राइट आंसर पे आ गए। तो ये होता है फायदा रूल्स याद होने का। तो ये है डिटेल में पार्ट वन। स्टेनोग्राफर में जो है हंड्रेड क्वेश्चंस होते हैं, तो हम लोग फिफ्टी फिफ्टी कर कर सॉल्यूशन करते हैं। तो आज हम लोगों ने वन टू फोर्टी फाइव कर लिया है, कल आपको फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड मिल जाएगा, ठीक। तो लेसन को कंप्लीट देखते जाइए, जो भी लेसन आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, ताकि आप जो है अभी पूरा प्रैक्टिस कर लें प्रीवियस ईयर का, और एग्जाम के समय जो है आपको मॉक टेस्ट या फिर प्रैक्टिस टेस्ट जिसे जो है आपको प्रोवाइड किया जाएगा, चाहे वो जो एग्जाम हो, सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, स्टेनोग्राफर हो, एमटीएस हो, सारे एग्जाम्स के लिए जो है आपको मॉक टेस्ट वो फ्री ऑफ कॉस्ट पूरे डिटेल में सॉल्यूशन के साथ आपको दिया जाता है। प्रीवियसली भी आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर, ठीक है। तो लाइक करिए, शेयर करिए, अगर आप चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आपका नोटिफिकेशन जाता रहे, आप अपडेट होते रहें। और हम लोग मिलते हैं आगे के लेसन्स में। और इस प्रकार के जो है सिनोनिम्स एंटोनिम्स जो है आपको पीडीएफ के फॉर्म में हमारे टेलीग्राम चैनल पर शेयर किया गया बहुत सारा वर्ड्स जो कि MB Publication से है, सारे वर्ड्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो जाइए ज्वाइन करिए, पीडीएफ को डाउनलोड करके सारा याद कीजिए। हम लोग मिलते हैं आगे के लेसन्स में। Thank you.